आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सवाल यहाँ पे कह रहा है why should we use unleaded petrol in motor vehicles यानी कि जो हमारे मोटर व्हीकल्स होते हैं, उसके अंदर हमें unleaded petrol क्यों यूज़ करना चाहिए? उसके बारे में मुझे करनी है बात। आपको पता ही होगा, जो हमारी ऑटोमोबाइल्स होती हैं या फिर जो हमारे व्हीकल्स होते हैं, उनके अंदर हम कॉमनली क्या यूज़ करते हैं? हम गैसोलीन यूज़ करते हैं। गैसोलीन बोल रहा हूँ या फिर मैं इसको पेट्रोल भी बोल सकता हूँ, यानी कि पेट्रोल हम कॉमनली यूज़ करते हैं जो हमारे मोस्ट ऑफ द ऑटोमोबाइल्स होते हैं उनके अंदर। अब मैं बात करूँ ये जो पेट्रोल होता है, पहले मैं बात करूँ तो हम यूज़ करते थे लीडेड पेट्रोल, यानी कि लेडेड पेट्रोल को हम यूज़ किया करते थे। तो हमारा ये जो लेड होता है, ये हमारा एक कंपाउंड होता है, केमिकल कंपाउंड होता है हमारा। इसको हम क्या करते थे, कॉमनली पहले हम इसको गैसोलीन यानी कि पेट्रोल के अंदर मिक्स कर देते थे। अब हम इसको मिक्स क्यों करते थे, क्यों? क्योंकि इससे हमारा जो ऑटोमोबाइल का जो इंजन है या फिर उसकी जो लाइफ है वो हमारी बढ़ जाती थी। हाँ जी, इसकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो वो इंक्रीज़ हो जाया करती थी। साथ ही साथ में यहाँ पे जो हमारा शेयर और टीयर जो हुआ करता था, यानी कि हमारे जो लाइफ है उसी वो तो बढ़ चुकी है, साथ ही साथ उसका जो हमें मैक्सिमम थ्रस्ट मिलता था, थ्रस्ट इन द सेंस यानी कि मुझे जो उसका आउटपुट मिलता था इंजन के द्वारा वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे मात्रा में मिलता था। इसलिए हम लेड वाले पेट्रोल को यूज़ किया करते थे हमारे पहले ऑटोमोबाइल्स के अंदर। लेकिन कुछ साल बाद हमने क्या किया, हमने unleaded petrol का यूज़ स्टार्ट कर दिया। जो हमारी गवर्नमेंट है उसने लीडेड पेट्रोल का यूज़ जो है वो बैन कर दिया था। अब ऐसा क्यों हुआ था उसके बारे में बात करनी है। तो बता दूँ यहाँ पे जो हमारा पेट्रोल था इसके अंदर हम एक एडिटिव डालते हैं जो कि हमारा लेड है। लेड एक केमिकल कंपाउंड होता है। साथ ही साथ बता देता हूँ जो हमारा लेड होता है वो होता है हमारा एक हैवी पॉल्यूटेंट। हाँ जी, इसको बोलते हैं हैवी पॉल्यूटेंट, यानी कि ये हमारी बॉडी के अंदर जाके डिपॉजिट हो जाता है। हाँ, ये डिग्रेड नहीं होता है, मेटाबोलाइट नहीं, मेटाबॉलिज्म नहीं होता है इसका, बॉडी के अंदर से निकलता भी नहीं है। तो ये जो लेड होता है, फॉर एग्जांपल अगर ये हमारे ह्यूमंस के अंदर चला जाता है, ह्यूमंस इससे एक्सपोज हो जाते हैं, तो ये रिस्पॉन्सिबल होता है वेरियस डिसऑर्डर्स के लिए हमारे ह्यूमंस के अंदर। और साथ ही साथ बात करूँ तो ये हमारे एनवायरनमेंट के अंदर भी रिलीज होता है, एनवायरनमेंट के अंदर भी ये काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुँचाता है। कैसे? ह्यूमंस डिसऑर्डर हो जाते हैं, एनवायरनमेंट के अंदर जो हमारे प्लांट्स होते हैं कई बार उसके अंदर भी हमें इसके रिलेटेड डिसऑर्डर देखने को मिल जाता है। मेरी बात हो गई हैवी पॉल्यूटेंट की। साथ ही साथ जो हमारी लेडेड ऑटोमोबाइल्स थी जिनके अंदर लेडेड पेट्रोल यूज़ हो रहा है, वो हमारी टॉक्सिक गैसेस को भी क्या कर सकती हैं, टॉक्सिक गैसेस को भी एमिट करती थी। यानी कि इन गैसेस के अंदर हमें लेड वाले कंपाउंड्स देखने को मिलते थे जो कि हमारे एनवायरनमेंट और हमारे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स थे, एनिमल्स, प्लांट्स या फिर ह्यूमंस, उनके लिए क्या होते थे, टॉक्सिक होते थे। तो इस सब चीज़ों से, इसके डेट्रीमेंटल इफेक्ट से बचने के लिए हमारा जो लेडेड पेट्रोल था उसका जो यूज़ है वो बंद कर दिया गया था और unleaded petrol का यूज़ जो है वो स्टार्ट कर दिया गया था। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।